असलाम अलेकम दोस्ते मेरा ना मैं आजम और आप सबी लोगों का वेलकम करता हूँ टेक्निकल टीवी यूटीव चैनल में दोस्तों मैने सब्सक्राइबIF कम्मिनिटी वोट पूचा हा था क्या क्या आफ सबी मेरी कौन सी वीडियो देखना प्संद करती होlık में का जdays का यूटिवी इन्फॉपिक के वेडियो ब्क Inde मेंOS करती हो YouTube की जो भी प्रोब्लम्स है वो मैं आपकी हल करूँगा आप इग्णर हो तो आपको मैं आगे की तरफ लेके चलूँगा या कोई भी YouTube की अपडेट हैगी वो इसी चैनल पर आपको सब कुछ देखने को मिलेगा लेकिन अगर आपने मेरी कोई और वीडियो देखे मुझे सब्सक्राइब किया मेरे चैनल को सपोर्ट किया है तो आप मेरी कुए और वीडियो देखने में पसंद करते हो इस टोपिक के इलावा आप इस टोपिक का नाम उस टोपिक कbait के अंडर बताना तो आप जो मेरे topic को पसंद करते हैं उसका नाम मुझे जरूर comment box के अंदर बताईएगा तो लेकिन आज की इस video के अंदर मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आपका एक YouTube चैनल है तो YouTube चैनल Google Adsense के ऐसा link होगा यानि कि monetization हो चुका है अगर आपका YouTube चैनल तो Google Adsense के अंदर आपको पता है कि 10 डॉलर complete करने के बाद आपके गड़ पे एक pin बेज़ी जाती है address verify करने के लिए तो अगर आपने अभी तक अपना address verify नहीं करवाया यानि कि 10 डॉलर complete करने के बाद आपको नहीं पता कि कैसे Google Adsense की request की जाए pin के लिए 2019 के अंदर क्या method है कि आप एक दो तीन और account की pin उसी address पे लो तो कैसे आप और ज्यादा पिन मंगवा सकती हो किसी और account की उसी address पे और अगर आपने अपनी pin के लिए दो तीन बार try की request send की तब भी आपकी pin आपको नहीं मिली तो आप चोती दफ़ा या तीसरी दफ़ा without pin के अपना जो address है वो कैसे verify करोगे और 2019 में pin के साथ साथ आपको एक और account करना होता है अपने Google license के account को verify करवाने के लिए वो क्या है वो भी मैं आज आपको बताऊंगा तो I hope इस वीडियो को देखने के बाद Google license के जो भी problems है आपकी Google license को verify करवाने के लिए 2019 के अंदर क्या क्या करना पढ़ेगा सबी कुछ मैं आज के इस वीडियो के अंदर आपके problem का solution आपको दे दूँगा और यो वीडियो आपको अच्छी लगेगी और आपके लिए helpful रहेगी तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीस एड लाइक करना शेयर करना तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं अब यहां पर बात करते हैं कि आप 10 डॉलर कंप्लीट कर लिए और रिक्वेस्ट सेंड नहीं की तो कैसे आप अपने address को verification करवाने के लिए जो के pin की request सेंड करोगी तो यहां पर दो बातों का आपको ख्यार रखना पड़ेगा अपनी request सेंड करने के लिए सबसे पहले जो चीज आपको जरूरत होगी वह यह है कि आपको जो address है वह बिलकुल आपको पता हो बटन शो होगा आपने इसके ऊपर click करना है बस click करने के बाद आपने wait करना है कुछ दिनों के लिए यानिके एक महिने के लिए आपको wait करना पड़ेगा नौर्मली पाकिस्तान में एक महिने का wait करना पड़ता है उसके बाद आपके गरा के address के उपर आपको एक pin send कर दी जाएगी वो आप enter करोगे उसके बाद आपका जो address है वो verify हो जाएगा लेकिन आप यहाँ पर बात करते हैं अगर आपने pin के लिए request send कर भी दी दो तिन बार आपने try की तब भी आपकी pin आपके घर तक नहीं आई तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ तो दो से तीन जो mistakes हैं वो अक्सर लोग कर देते हैं जिनकी वज़ा से उनकी pin नहीं आती तो आपने वो कौन सी code जो area code होता है वो गलत लिख देते हैं अगर अगर आप गलती करोगे हैं तो आपका जो postman ऐど को कैसे आएगा जो आपकी PIN है वो आपके शेहर में उसके पार आपके घर तक कैसी आएगा उसके इलावा जो लोग गलती है वगलती करते हैं तो यह करते हैं दो बार जब महीना गुजर जाए तो आपको पोस्ट ओफिस जाकर ट्राइ कर लेना चाहिए उनसे पूछ लेना चाहिए के मेरी इस तरह की कोई पिन आई नहीं अगर आई है तो वो आपको दे दे कर अगर नहीं आई तो फिर आपको दबाड़ा ट्राइ करनी चाहिए तो ये होगी दबाड़ा पिन मंगवाने लेकिन आप यहां पे बात करते हैं कि तब भी दो तीन बार ट्राय आपने कर ली तब भी आपकी पिन नहीं आई तो आप गूगल एड़संस की पिन के बगार आप अपना ड्रेस कैसे वेरिफाय करोगे अब जो में बात आती है वो यह है कि दो तीन बार आपको ट्राय करना पड़ेगा गूगल एड़संस खुद कहता है तीन बार आपको जो के रिक्वेस्ट करने की उप्शन होती है तीसरी बार आप उसी पेज पेज़ जैसे जाओगे तो वहां पे आपको रिक्वेस्ट की काउंट के अंदर वह आपने यूज़ करना है अपना कर लो अपने पैरन्स का कर लो अपनी मदर का अपने बाई का सब कुछ चलेगा ठीक है उसके बाद आपने क्या करना है उसका फिर्स नेम लास्ट नेम एंटर करना है शनाक्तिकार्ड की दो फोटो उतार के फ्रेंट औ लेकिन आप क्या है 2019 के अंदर गुगल एड्स ने कुछ और चेंजिंग की है गड़ के अड्रेस के साथ साथ आपको एक और चीज़ एंटर करनी परती है अपने गड़ के अड्रेस को वेरिफाय करवाने के लिए जैसे आपनी पिन एंटर की आपका गड़ का ड्रेस पिन एंटर करनी पड़ेगी सबसे पहले आपका वह अड्रेस आएगा वह नाम आएगा वह नंबर आएगा जो आपने एंटर किया होगा वह आपने डन कर देना उसके बाद आपको कहा जाएगा कि आप अपने जो आईडी कार्ड की दो फोटो उतार कर अच्छी वाली वह आपने साथ लिंड करनी है एक फ्रंट की और एक बैक की जैसे ही आप वह अटेज करोगे तब जा कि आपका गूगल एड्सन जो कंप्लीड वैरिफाई होगा पहले क्या होता था बस आपने पिन एंटर की आपका गर का ड्रेस वैरिफाई होगा अब पिन के साथ साथ आपक यार लाइक करना कोई तब भी प्रोब्लम है तो आप अपनी प्रोब्लम मेरे साथ कमेंट बॉक्स के अंदर शेयर कर सकते हो उसका जो भी प्रोब्लम का हल होगा वो मैं आपके लिए लेकर आऊंगा अगर वीडियो अच्छी लगी ज्यादा अच्छी लगी तो चैनल को हाथ के बेल बटन को प्रेस करना इससे क्या होगा मैं जब भी इसी तरह की और वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको मेरी वीडियो का नोटिफ्केशन मिलता रहेगा वीडियो को शेयर करना तो चले मिलते हैं कि नई वीडियो को साथ तब तक लिए अपने प्यारों का पाकिस्तान और इंदाबाद